Hey guys, welcome back to my channel. आज मैं आप लोगों के सामने बनाने वाली हूँ एक yummy delicious custard milk cake, जिसे आपने कभी नहीं खाया होगा। तो प्लीज़ इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा और कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। यहाँ पर इसके लिए चाहिए आधी कटोरी मैदा, यहाँ दो चम्मच मैंने कस्टर्ड पाउडर लिया है और आधी कटोरी मैंने यहाँ शुगर ली हुई है। अब जितना मैदा यूज़ करें उतना ही शुगर यूज़ कीजिएगा। अब यहाँ हम यहाँ एक गंजी लेंगे और तीनों को अच्छे से मिक्स करेंगे। यहाँ मैंने शुगर डाल दी हुई है, इसके बाद यहाँ मैंने कस्टर्ड पाउडर डालूँगी इस तरीके से। इसके बाद इसमें हम मैदा डालेंगे और इसे हम क्या करेंगे, जो मिल्क है उससे अच्छे से एक बैटर तैयार करेंगे। पर जो मिल्क है उसे हम थोड़ा-थोड़ा करके डालेंगे ताकि जो हमारा बैटर है वो ज़्यादा पतला ना हो जाए। ये देखिए इस तरीके से धीरे-धीरे डाल के हम करेंगे और इसे अच्छे से फेंटेंगे ताकि जो इसमें एक कोई भी लम्स ना रहे। अब ये देखिए, अब इसमें हम इनो पाउडर डालेंगे ताकि जो हमारा केक है वो अच्छे से स्पंजी बने इस तरीके से, और अच्छे से मिक्स करेंगे। इसे ज़्यादा मिक्स नहीं करना है क्योंकि आप इसे ज़्यादा मिक्स कर देंगे तो जो इनो का जो रिएक्शन है वो ख़त्म हो जाता है। ये देखिए जो हमारा बैटर है इस तरीके से गाढ़ा होना चाहिए। अभी हम साइड में क्या करेंगे, कुकर लेंगे, उसके अंदर मैंने यहाँ प्लेट रख दिया है और कुकर को पंद्रह से पंद्रह मिनट तक हाई फ्लेम में प्रीहीट होने देंगे। और यहाँ मैंने सीटी निकाल दी हुई है। अब यहाँ जो कटोरी है उसमें मैंने अच्छे से घी लगाकर इन बैटरों को डाल दिया है। अब हम इसे कुकर में डालेंगे। ये देखिए जो हमारा कुकर है वो प्रीहीट हो चुका है। अब जो कटोरी है इनको अच्छे से रख देंगे। ये देखिए इस तरीके से। अभी हम एक गंजी में दूध लेंगे और इसे अच्छे से बॉईल होने देंगे और साइड में एक छोटी सी कटोरी में हम दूध लेंगे और इसमें हम कस्टर्ड पाउडर डालेंगे और इसका एक छोटा सा घोल बनाएंगे। ये देखिए यहाँ पे एक चम्मच मैंने कस्टर्ड पाउडर लिया और इसका मैंने घोल बनाया हुआ है। ये देखिए, ये देखिए हमारे दूध में बॉईल अच्छे से आ चुका है। अब हम ये देखिए जो हमारे केक हैं वो अच्छे से तैयार हो चुके हैं। इसे मैंने रखा था पंद्रह बीस मिनट के लिए लो फ्लेम में और इसे हम जब ये बन जाएं तो इसे प्लीज़ चक्कू से आप चेक कर लीजिएगा कि ये अंदर से कच्चे तो नहीं हैं। अभी हम यहाँ क्या करेंगे, जो हमारा दूध है उसमें जो हमने कस्टर्ड पाउडर का जो घोल बनाया हुआ था उसे धीरे-धीरे डालेंगे ताकि जो हमारा दूध में बिल्कुल भी लम्स ना रहें। ये देखिए इस तरीके से, और चम्मच चलाएंगे, फिर थोड़ा सा डालेंगे, फिर चम्मच चलाएंगे। ये देखिए इस तरीके से। ये देखिए अब इसमें हम क्या करेंगे, ये देखिए जो हमारा दूध है वो जितना दूध लिया था उससे थोड़ा कम हो गया है। इसके बाद हम इसमें शुगर ऐड करेंगे। हमने केक में भी शुगर ऐड किया है तो इसमें हम थोड़ा सा कम ऐड करेंगे। ये देखिए हमारा जो बॉयल आ चुका है। अब ये हमारा कस्टर्ड रेडी है। अब हमारा जो केक है उसमें हम स्पून से क्या करेंगे, स्पेस बनाएंगे और कस्टर्ड मिल्क डालेंगे ताकि जो हमारा केक है और मिल्क है वो अच्छे से मिक्स हो जाए।
ये देखिए, अब इसमें थोड़ा सा और कस्टर्ड मिल्क डालेंगे ताकि जो इसका टेस्ट है वो और बढ़ जाए। ये देखिए, ये तैयार है हमारा custard milk cake. अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को like, share, subscribe ज़रूर कीजिएगा। सब्सक्राइब करने के बाद जो साइड में बेल आइकन है उसे ज़रूर प्रेस कीजिएगा।